हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डबल कलर का डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 14 के मल्टीपल फंदे लेकर 2 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 14 के मल्टीपल देखिए, 14 फंदे गिन लीजिए, फिर से 14, फिर से 14, फिर से 14, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 2 फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है, छः सिलाइयों का डिजाइन है और 12 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट के फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए। फंदे बढ़ाने के बाद बॉर्डर वाले कलर से ही एक सिलाई सीधी साइड से सीधी और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बना दीजिए। उसके बाद सीधी साइड से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं 44 फंदे, 14 के मल्टीपल करके और उसमें 2 फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। बॉर्डर के बाद एक सिलाई सीधी साइड से सीधी और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी इसमें मैंने बना ली है। डिजाइन की पहली सिलाई है और यहाँ से मैंने अपना ये सेकंड कलर ज्वाइंट कर लिया है। तो पहली सिलाई को आप ध्यान से देखिए कैसे बनेगी। धागा पीछे करेंगे और सात फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब दो फंदे स्लिप करेंगे, देखिए एक और ये दो। इस तरह से दो फंदे स्लिप करने के बाद अब बारह फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह फंदे सीधे बनाने के बाद दो फंदे फिर से स्लिप कर देंगे। इनको बनाना नहीं है, ऐसे ही स्लिप कर देना है। फिर से बारह फंदे सीधे बनाएंगे और ये देखिए, ये जो धागा हमारा दो फंदे के पीछे से जा रहा है, ये ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए। एक, दो, तीन, चार और ये देखिए पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से हम दो फंदे इसमें स्लिप करेंगे, एक और ये दो। इस तरह से आपके जितने भी फंदे होंगे आपको ऐसे ही डिजाइन को रिपीट करना है। बारह फंदे आपने जो सेकंड कलर जॉइंट किया है उसे सीधे बनाने हैं, फिर दो फंदे स्लिप कर देने हैं, फिर से बारह फंदे सीधे बनाने हैं, दो स्लिप कर देने हैं। लास्ट में आपके सात फंदे बचेंगे, इनको आप इस तरह से सीधा बनाइए। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से इसकी सीधी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं वही सीधे बनाने हैं, जो स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप करना है। तो धागा पीछे करके ये सात फंदे पहले सीधे बनाएंगे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर से धागे को पीछे ले जाएंगे और यहाँ से इसे थोड़ा सा लूज रखना है और बारह फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। धागा अपनी तरफ ले आएंगे और ये दो फंदे इस तरह से स्लिप कर देंगे। फिर से धागा पीछे ले जाएंगे, बारह फंदे सीधे बनाएंगे, फिर दो स्लिप करेंगे और लास्ट के साथ सीधे बनाकर दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई इसकी सीधी साइड से पूरी उल्टी बनेगी। तो ये देखिए सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर धागे को पीछे करेंगे और ये जो स्लिप किए फंदे हैं इनको ऐसे स्लिप कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और बारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह फंदे इस तरह से उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे और ये दो फंदे इस तरह से स्लिप कर देंगे। फिर से धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, बारह फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे और लास्ट के सात फंदे उल्टे आ जाएंगे। इस तरह से हमारी ये तीसरी सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से ये पूरी सीधी बनेगी। तो देखिए धागे को पीछे करेंगे, सात फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। अब धागे को अपनी तरफ ऐसे ले आएंगे और ये जो दो फंदे हमारे स्लिप किए हुए हैं इनको ऐसे स्लिप कर देंगे। यहाँ से धागे को वापस पीछे की तरफ ले जाएंगे और बारह फंदे सीधे बना देंगे। इस तरह से करते हुए जो बनाए हुए फंदे हैं उनको सीधा बनाएंगे, जो स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको फिर से स्लिप कर देंगे। इस तरह से हम धागे को पीछे रखेंगे और ये देखिए बारह फंदे यहाँ पर मैंने सीधे सीधे बुन लिए हैं। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं इनको स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे बारह सीधे दो स्लिप करेंगे और लास्ट के सात फंदे हम सीधे बना देंगे तो हमारी चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो जाएंगी। चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड। पांचवी सिलाई सीधी साइड से इसकी पूरी सीधी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं सिर्फ वही बनाने हैं और जो स्लिप किए हुए हैं वो हमें फिर से स्लिप करने हैं। तो देखिए धागा पीछे करके एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, और ये दो फंदे इस तरह से लेंगे और इनको स्लिप कर देंगे। फिर बारह फंदे सीधे बनाएंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर बारह फंदे सीधे बनाएंगे। इस तरह से करते हुए इस पांचवी सिलाई को भी कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छठी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं सिर्फ वही बनाने हैं और जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं उनको फिर से स्लिप करना है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे उल्टे बनाने के बाद ये जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं इनको स्लिप करेंगे, फिर बारह फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे स्लिप कर देंगे, बारह उल्टे बनाएंगे। इस तरह से करते हुए छठी सिलाई उल्टी साइड से कंप्लीट कर देंगे। छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। आगे हमें बनानी सेकंड कलर से वही छह सिलाइयाँ हैं, लेकिन ये जो दो फंदे हमने स्लिप किए हैं इसकी जगह चेंज हो जाएगी। ये जो बारह फंदे हमने बीच में रखे हुए हैं इसके बीच वाले दो फंदे हमें स्लिप करने हैं और ये वाले दो हमारे बारह के बीच में आ जाएंगे। तो ये देखिएगा, ये इसकी सातवीं सिलाई है, सीधी साइड है। यहाँ से हम अपना ये पहले वाला कलर लेंगे और ये देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः सात और ये वाला आठ, नौ। और ये वाले जो हमारे बारह फंदे हैं बीच वाले, इसमें से हम पाँच फंदे बनाएँगे। तो देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो बीच के बारह फंदे हैं, इसमें से हमने पाँच सीधे बना लिए। तो ये बीच वाले जो दो फंदे हैं, इनको ऐसे लेंगे और स्लिप कर देंगे। अब हम बारह फंदे आगे सीधे बनाएँगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। और ये जो स्लिप किए हुए हैं, देखिए, छः और ये सात। अब पाँच इसमें से बनेंगे तो बारह हो जाएँगे। देखिए, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह फंदे सीधे बनाने के बाद ये जो बारह थे, इसके बीच में से दो फंदे ऐसे लेंगे और इनको स्लिप कर देंगे। अब देखिए, आपके जितने भी फंदे हों, ऐसे ही डिजाइन को रिपीट करते जाना है और लास्ट में आपके देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और ये चौदह। इस सातवीं सिलाई पर आपके इस तरह से चौदह चौदह फंदे दोनों साइड पर ऐसे आ जाएँगे और बीच में आपके इसी तरह से आपके सेट होते चले जाएँगे। आठवीं सिलाई है, उल्टी साइड है। आठवीं सिलाई उल्टी साइड से सीधी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं वही आपको सीधे बनाने हैं, लेकिन जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं वो आपको फिर से स्लिप करने हैं। तो ये देखिएगा, यहाँ के जो फोर्टीन फंदे हैं इनको इस तरह से हम सीधा सीधा बुन लेंगे। ये हमारे फोर्टीन फंदे सीधे बन गए हैं। अब यहाँ से धागे को पहले अपनी तरफ करेंगे और ये वाले जो दो फंदे इस तरह से स्लिप किए हुए हैं इनको स्लिप करेंगे, धागे को वापस पीछे करेंगे और बारह फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह फंदे सीधे बनाने के बाद धागे को वापस अपनी तरफ करेंगे और ये जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं इनको स्लिप करेंगे। जितने भी फंदे हों ऐसे ही डिजाइन को रिपीट करते जाएँगे और लास्ट के सारे फंदे फिर सीधे सीधे बुन देंगे।
आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई सीधी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं सिर्फ वही उल्टे बनाने हैं और जो स्लिप किए हुए फंदे हैं वो आपको फिर से स्लिप करने हैं। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए स्टार्टिंग के जो हमारे फोर्टीन फंदे हैं इनको हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। फिर धागे को इस तरह से पीछे ले जाएंगे और ये जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं इनको स्लिप करेंगे। फिर से इस धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और बारह फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर दो स्लिप करेंगे। ऐसे करते हुए इस सिलाई को भी कंप्लीट कर देंगे। नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, दसवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी सीधी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं सिर्फ वही सीधे बनाने हैं और जो बीच बीच में दो दो फंदे हमने स्लिप किए हुए हैं वो फिर से स्लिप करने हैं। तो ये पहले जो हमारे फोर्टीन फंदे हैं इनको हम धागा पीछे करेंगे और इस तरह से इनको सीधा सीधा बुन लेंगे। तो फोर्टीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागे को इस तरह से अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे स्लिप कर देंगे। फिर धागा पीछे और बारह फंदे सीधे, ऐसे करते हुए दसवीं सिलाई को भी कंप्लीट कर देंगे। दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। ग्यारहवीं सिलाई सीधी साइड से इसकी पूरी सीधी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं सिर्फ वो बनाने हैं और जो दो दो फंदे हमने स्लिप किए हैं उनको फिर से स्लिप करना है। तो धागा पीछे करेंगे और स्टार्टिंग के ये चौदह फंदे हम सीधे बनाएंगे। देखिए दो, चार और ये पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और ये चौदह। धागा हमारा पीछे ही रहे। ये जो स्लिप के हुए फंदे हैं इनको फिर से स्लिप करेंगे और आगे हम बारह फंदे सीधे बनाएंगे। ये जो धागा इसके पीछे से जा रहा है ये ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए। तो अब बारह सीधे, दो स्लिप करेंगे। इस तरह से करते हुए ग्यारहवीं सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट कर देंगे। ग्यारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। बारहवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं वो उल्टे बनाने हैं और जो स्लिप किए हुए हैं वो फिर से स्लिप करने हैं। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और स्टार्टिंग के ये जो हमारे फोर्टीन फंदे हैं इनको उल्टा बना लेंगे। फिर ये जो दो फंदे हमारे स्लिप किए हुए हैं इनको फिर से ऐसे लेंगे और स्लिप कर देंगे। फिर बारह फंदे उल्टे बनाएंगे, दो स्लिप करेंगे। ऐसे करते हुए इस बारहवीं सिलाई को भी कंप्लीट कर देंगे।
इस तरह से फ्रेंड्स बारह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। यही बारह बारह सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करते जाएँगे तो इस तरह से आपका ये सुंदर सा डिज़ाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए फिर से हम अपना ये वाला कलर लेंगे, सात फंदे सीधे बनाएँगे, फिर ये वाले दो फंदे हम स्लिप कर देंगे, फिर बारह फंदे सीधे बनाएँगे, यही वाले दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर बारह सीधे बनाएँगे और यहाँ वाले दो फंदे फिर से स्लिप करेंगे। ऐसे करते हुए इसकी ये नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.